हाई गाईज, वेलकम टू ग्लैमर सोन तो आज मैं आपसे कहने वाली हूँ कि कौन कहता है कि पैसो के पेड़ नहीं होते अगर कोई ऐसा कहता है ना तो आप अपने घर में पैसो के पेड़ लगा लीजे मीन्स एक पेंटिंग बना लीजे सुन्दर सी जो आप कोई से बना सकते हो अगर आपके पास बहुत सारे 25 पैसे, 50 पैसे के सिक्के पड़े है ना तो आप इसको यूटिलाइज कर ही डालो अब आप देख सकते हो यहां कितना अच्छा पेड़ अलरेडी बना हुआ है यहां पे पेंटिंग बनी ही है तो मैं आज आप लोग समझ गये होंगे कि कोई पेंटिंग क्वाइन क्राफ्ट से रिलेटेड वीडियो लेके आई हूं इसमें बहुत साधा सुन्दर डिजाइन्स ह आप अगर बिगनर भी है ना अगर आपको पेंटिंग का पी तक नहीं पता होगा बड़ अगर आप यह सारे आइडियास देखेंगे तो आप जरूर से जरूर पेंटिंग बनाना सीख जाएंगे और इतनी सुन्दर ही पेंटिंग लगती है ना कि उसका कोई जवाब नहीं आपको बस यह करना इस्प्रे कलर ले लो आप और एक डिजाइन बना कर उस पे इस्प्रे से पेंटिंट कर दीजे बहुत अच्छा लगता है और आपको यह भी नहीं जहनजट है कि आपको बहुत कैसे बहुत आसानी से आराम से चिपकाना है ऐसा कुछ नहीं है आपको आप देख सकते हैं एक फिश बनाई गई है क्वाइन से बहुत सुंदर लग रही है यहां एक बाउल बना दिया गया है क्वाइन से ग्लू की हेल्प से चिपका चिपका कर और अगर आप मुझे कहेंगे कि टुटोरियल बनाने को तो मैं डेफिनिटली बना दूंगी इसे पैंटिंग बहुत एज़ी है मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है बनाने में और जैसे आपने देखे होंगे बहुत सारी कोड्स चलते हैं अपने होम डिकॉर के लिए जैसे यहां पे होम लिखा हुआ है आप बहुत आसानी से बना सकते हैं बस अगर आपके पास बहुत सारे सिख्के हैं तो और अगर आपके पास एक एक रुपए अगर आपके पास अठनी जवन्नी ना हो एक एक रुपए कि सिख्कों से बना लो, मिरर डेकोरेट कर लो और क्या चाहिए, पुराना कोई मिरर पढ़ा हो, आराम से सिख्के लगा लो बन गया फोटो फ्रेम बना लो वो भी बन जाएगा तो गाइज ये थे मेरे आइडियाज अच्छे लगए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा मिलती हो आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई के केल